Hello friends, welcome to the channel Preet's Garden. Friends देखिए मेरे बोगनविलिया के प्लांट पर कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है और छोटा सा प्लांट है फ्रेंड्स ये बोगनविलिया का आठ इंच के प्लास्टिक पोट में लगा हुआ है। देखिए फिर भी कितने अच्छे से ब्लूम कर रहा है। वैसे आज का टॉपिक फ्रेंड्स बोगनविलिया प्लांट नहीं है। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको mealybugs के अटैक के बारे में बताऊंगी और एक ऐसा होममेड ऑर्गेनिक सॉल्यूशन बताऊंगी फ्रेंड्स जिसके सिंगल यूज़ से ही mealybugs का जड़ से सफाया हो जाएगा, एक ही बार में बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे आपके प्लांट से मीलीबग। और mealybugs वैसे तो फ्रेंड्स सारी तरह के प्लांट्स में अटैक करते हैं, बट Hibiscus के जो प्लांट होते हैं उन पर उसका अटैक ज़्यादा देखने को मिलते हैं। ये देखिए मेरा हाइब्रिड Hibiscus का प्लांट है और आप देख सकते हैं इस पर वाइट कलर के छोटे-छोटे कीड़े लगे हुए हैं यहाँ पर ब्रांच के टिप पर, और इन्हीं को mealybugs बोला जाता है फ्रेंड्स। ये धीरे-धीरे आपके प्लांट का सारा जो न्यूट्रिशन होते हैं उसको सक कर लेते हैं और प्लांट को बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं। और अगर आपके प्लांट पर चींटियों का अटैक है फ्रेंड्स तो समझ जाना चाहिए कि इसमें mealybugs का अटैक हुआ है, इसीलिए उस पर चींटियां घूम रही है। ये देखिए लीव्स के पीछे भी mealybugs का अटैक हो जाता है। और प्लांट में जो बर्ड्स होती हैं उन पे भी फ्रेंड्स कई बार mealybugs लगे होते हैं, इसी वजह से वो कलियां गिर जाती हैं, खिलती नहीं हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है वो ऑर्गेनिक होममेड सॉल्यूशन जो मैं आज आपको इस प्लांट पर स्प्रे करके दिखाऊंगी और साथ में इसका रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी फ्रेंड्स। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो उससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ कि ये है क्या। ये हरी मिर्च और लहसुन का bio enzyme है जो आप अगर एक बार बना लेते हैं फ्रेंड्स तो बहुत लंबे समय तक चलता है और ये कभी भी एक्सपायर नहीं होता है। बस आप जो इसका ढक्कन है बोतल का उसको टाइट बंद करके रखिए और इसमें और पानी मिक्स नहीं करना है फ्रेंड्स, तो आपका ये सॉल्यूशन कभी भी ख़राब नहीं होगा। बस एक बार इसको बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है फ्रेंड्स, तीन महीने लगते हैं इसको बनने में। एक बार बना लेंगे तो आप लंबे टाइम तक इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने एक लीटर पानी ले लिया है स्प्रे बॉटल में और उसमें 10 एम एल मैं ये सॉल्यूशन यूज़ करूँगी। अगर आप एज अ प्रिकॉशन यूज़ कर रहे हैं तो आप सिर्फ 5 एम एल ले सकते हैं, बट अगर आपके प्लांट में पेस्ट अटैक हो रखा है तो आप 10 एम एल यूज़ कीजिए, ज़्यादा इफेक्ट आएगा उसका। उसके अलावा फ्रेंड्स इसमें आप 3 एम एल कोई भी लिक्विड सोप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। और इसको इसमें ऐड करने के बाद फ्रेंड्स स्प्रे बॉटल को अच्छे से हिला लीजिए ताकि ये पूरा सॉल्यूशन और जो हमने शैम्पू डाला है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। और अभी मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये जो सॉल्यूशन हमने बताया है फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देता है सारी तरह के पेस्ट पर और mealybugs पर, तो ये बहुत ज़्यादा असर करता है। और इस तरह से फ्रेंड्स आपको अपने प्लांटर को टेढ़ा कर लेना है, क्योंकि अगर आप प्लांटर पर सीधे ही ऐसे ही स्प्रे करेंगे तो वो mealybugs जब हम स्प्रे करेंगे झड़कर आपके प्लांट के सॉइल पर ही गिरेंगे और कुछ टाइम बाद वो रिवाइव होकर वापस से आपके प्लांट्स पर अटैक कर देंगे। और इस तरह से अगर आप प्लांटर को टेढ़ा कर लेते हैं तो वो ज़मीन पर गिरेंगे और आपके प्लांट पर दोबारा अटैक नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, आपको प्लांट के हर हिस्से पर अच्छी तरह से स्प्रे कर देना है। प्लांट्स के पत्तों के ऊपर नीचे अगर आपके प्लांट्स पर कलियां बनी हुई हैं तो कलियों पर भी आपको अच्छे से स्प्रे कर देना है। ये देखिए जब हम ऊपर ऊपर से स्प्रे करते हैं तो नीचे का हिस्सा ऐसे ही रह जाता है और उस पर mealybugs चिपके होते हैं, तो वो बाद में फिर से हमारे प्लांट पर अटैक कर देते हैं, तो उस, उस सॉल्यूशन का कोई असर नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अपने प्लांट पर बिल्कुल अच्छे तरह से प्लांट को वो नहला दिया है इस पूरे सॉल्यूशन से। और ये देखिए मैं आपको इसका इफ़ेक्ट दिखाती हूँ फ्रेंड्स। इसी ब्रांच पर mealybugs लगे हुए थे, अभी आपको एक भी mealybugs देखने को नहीं मिलेगा इस पर। तुरंत से सफाया कर देता है ये mealybugs का, सारे तरह के पेस्ट का। कोई भी इंसेक्ट या पेस्ट अटैक हो आपके प्लांट पर पूरी तरह से ठीक हो जाता है। और जिस तरह जो इस तरह की डैमेज लीव्स होती हैं फ्रेंड्स, उन्हें हमें निकाल कर दूर फेंक देना चाहिए ताकि हमारा प्लांट बिल्कुल इंसेक्ट और पेस्ट फ्री हो जाए। और आपको एक काम और करना है फ्रेंड्स, आपको ये पेस्टिसाइड शाम के टाइम सनसेट के बाद यूज़ करना है और उसके बाद मॉर्निंग में आपको अपने प्लांट को प्लेन वाटर से पूरी तरह से फिर से वॉश कर देना है, क्योंकि अगर हम उसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो जो ये साबुन के जो हमने शैम्पू यूज़ किया है उसके जो निशान पड़े होते हैं, उसके बाद इस पर सनलाइट पड़ेगी तो लीव्स डैमेज हो जाएंगी, हमारा प्लांट ख़राब हो जाएगा। तो आपको मॉर्निंग में सुबह सुबह धूप निकलने से पहले अपने प्लांट को प्लेन वाटर से वॉश करना है अच्छे से। और फिर देखिए फ्रेंड्स आपका प्लांट कितनी अच्छे से ग्रोथ करता है और कितनी अच्छी फ्लावरिंग होती है, वो पूरा कलियों से भर जाएगा फ्रेंड्स। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में बढ़िया सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.